बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वो है फीचर सिलेक्शन का नेक्स्ट पार्ट, जिसमें Dimensionality Reduction का जो तरीकाकार है उसके ऊपर हम काम करने वाले हैं, which is related to PCA, ठीक है, Principal Component Analysis. और होपफुली हम इस मेथड को देखने भी वाले हैं और इस तरीके से हम इसको अप्लाई कर सकते हैं फॉर Dimensionality Reduction, उसके अंदर हम इसको चेक करेंगे। तो लेट्स बिगिन। आप लोगों ने होपफुली जो वीडियो मैंने आपको भेजी थी लेक्चर वो सुना होगा। सो, मैं बीच बीच में आपसे क्वेश्चन भी पूछता जाऊंगा, तो अपने कीबोर्ड के ऊपर हाथ सेट रखिएगा ताकि जब क्वेश्चन की बारी आए तो हम उसे समझ सकें कि कौन सा क्वेश्चन है और उसका क्या मकसद है। ठीक है जी, लेट्स बिगिन। ओके जी, अभी जो हमने काम करना है that is related to PCA, जिसको हम Principal Component Analysis बोलते हैं। ठीक है, अब Principal Component Analysis होता क्या है और इसे क्यों परफॉर्म किया जाता है, इसके बारे में देखने से पहले हम ये अंदाज़ा लगाएंगे कि Principal Component Analysis का फ़ायदा क्या है। ठीक है, पहले इसकी बेसिक हम तरीक़ेकार समझेंगे कि यार अच्छा मैं PCA कर रहा हूँ तो क्यों करना है, इसकी वजह क्या है। ठीक है, इसकी मिसाल मैं आपको इस तरीके से देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास कुछ खिलौने पड़े हुए हैं, मतलब आप छोटी एज में हैं और बहुत ज़्यादा खिलौने यहाँ पे पड़े हुए हैं, कोई बड़े हैं कोई छोटे हैं, ठीक है, कोई बहुत बड़े हैं, किसी का कलर रेड है, ठीक है, किसी का ब्लू है, ग्रीन है, so on and so forth. सही है, ये आपके पास कुछ खिलौने पड़े हुए हैं। अब आप क्या चाहते हैं, आप चाहते हैं कि यार मैं अपने सारे के सारे खिलौने, है बच्चों वाली एग्जांपल लेकिन समझने के लिए मेरे ख्याल से बेस्ट रहेगी, मैं अपने सारे के सारे टॉयज या खिलौने जो है इन्हें सॉर्ट कर लूं, यानी कि इनको डिफरेंट, इनकी शेप, इनकी अपीयरेंस और इनकी प्रॉपर्टीज की बेस पे इन्हें सॉर्ट कर लूं, कलर, शेप और अपीयरेंस की निस्बत में। लेकिन आपको ये भी पता है कि अगर मैं कलर की बेस पे करता हूं तो शेप डिफरेंट हो जाएगी, मतलब अगर मैं सिर्फ ब्लू ब्लू वाले निकालता हूं तो कोई गोल हैं, कोई चिपटे हैं, कोई छह की शेप के हैं, कोई किसी तरह के, कोई किसी तरह के हैं। तो अगर मैं एक पॉइंट की बेस पे सॉर्ट करता हूं तो दूसरा खराब हो जाता है, दूसरे की बेस पे करता हूं तो तीसरा खराब हो जाता है, तीसरे की बेस पे करता हूं तो चौथा खराब हो जाता है। अब इस एक एंगल पे देखने के लिए फॉर एग्जाम्पल अगर आप कलर की शेप पे किसी को प्लॉट करते हैं तो आप यहाँ पे कलर रख लें, यहाँ पे शेप रख लें, still you can classify the toys on the basis of two axis. लेकिन अगर आप साथ में फॉर एग्जांपल उनका टेक्सचर जो है उसको भी काउंट करो, ये तीसरी डायमेंशन बन जाएगी, राइट? ये तीन डायमेंशन की बेस पे तो आप सॉर्ट कर सकते हैं। जस्ट इमेजिन तीन के अलावा मोर देन थ्री आपके पास क्वालिटी मैट्रिक्स हैं जिसकी बेस पे आपने अपने खिलौने सॉर्ट करने, तो फिर आप क्या करेंगे? मतलब कुछ खिलौनों पे दाने बने हुए हैं, कुछ पे खिलौने पे दाने नहीं बने हुए, फॉर एग्जांपल, या टेक्सचर डिफरेंट है, या उसके ऊपर तो कोने से बनी है, या उनका प्रिंट डिफरेंट है। So there are many many dimensions over there ना। So how do you check these dimension और किस बेस पे आप फिर उन खिलौनों को सॉर्ट आउट करेंगे? इस तरीके से अगर हम देखें, अगर हमारे पास तीन से ज्यादा डायमेंशन है तो what we can do, we can also draw a multi dimensional plot like this. या बहुत ज्यादा प्लॉट आप बना लेंगे टू एक्सिस से, यानी कि कलर और शेप का, साइज और शेप का, अपीयरेंस और शेप का, कलर और साइज का, and so on and so forth. तो आप जितनी आपके पास क्वालिटी मैट्रिक्स हैं उतने टू डी प्लॉट बनाते जाएं और सभी को कंपेयर करें, and it's a hectic job, ठीक है, जब आप उनको कंपेयर करने बैठेंगे। तो साइंसदानों ने इसी चीज के मसले को सुलझाने के लिए कि जब हमारे पास डेटा काफी ज्यादा मैट्रिक्स की बेस पे डिफर, डिफर कर रहा होता है, तो उन सभी मैट्रिक को बुनियाद बना के हम किस तरीके के साथ चेक कर सकते हैं कि यार अच्छा अब हम इसको कैसे सॉर्ट करें। For example all of these, if you make all these combination, this will take ages. अगर आपके पास मैट्रिक्स ज्यादा हुए कलर को सॉर्ट करने के, अ, खिलौनों को सॉर्ट करने के, तो जस्ट इमेजिन आपके पास यही खिलौने हैं। अब PCA की तरफ मैं आने वाला हूं, यही खिलौने और आप के पास एक ड्रोन कैमरा है, ठीक है, आप ऊपर से ड्रोन कैमरा चला रहे हैं और आप कहते हैं कि यार यहां से तो मुझे समझ नहीं लग रहा, इतने खिलौने हैं, मैं इतनों के पास आता हूं तो मुझे दूसरे फर्क वाले लगते हैं, इधर आता हूं तो तीसरे फर्क वाले लगते हैं। So what you have to do, आप उसका एक बर्ड आई व्यू लेना स्टार्ट कर देंगे उस ड्रोन कैमरे के थ्रू कि मैं इसको बर्ड आई व्यू से चेक करता हूं कि कहां पे इसे मैं सॉर्ट आउट करूं। आप यहां से मतलब ऊपर से देखना स्टार्ट करते हैं और उन्हें सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं। तो अक्सर औकात आपको ये लगता है कि यार ये तो इसके साथ भी नहीं काम हो रहा और ना ही मेरे अकेले जाने से हो रहा है, मतलब पास जाके खिलौनों को चेक करने से भी नहीं हो रहा और एक ड्रोन उड़ाने से भी नहीं हो रहा, मतलब आपके पास बेबहा खिलौने हैं, आप यही समझे कि पूरी गली के इकट्ठे कर लिए हैं आपने, ठीक है। Now the next thing is principal component analysis क्या करता है, इसी किस्म के मसले को सुलझाता है।
ठीक है, वो एक ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू ढूंढता है जहां पे खड़े होके आप सभी को सेपरेट कर सकें या कम अज कम गुंजल कम कर सकें। गुंजल पता है क्या होते हैं? ये जो आपस में चीजें इंटेंगल्ड होती हैं, ये इंटेंगल्ड चीजों को कम कर सकें, मतलब जहां पे आपको अच्छे तरीके से नजर आ जाए कि इस पॉइंट से मैं स्टार्ट कर सकता हूं इन्हें सेपरेट करना, ठीक है। तो प्रिंसिपल कंपोनेंट्स बेसिकली यही चीज होती है, दैट पॉइंट ऑफ व्यू जो आपको बताता है कि यार यहां से आप सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। उन चीजों को, पॉइंट ऑफ व्यूज को हम बोलते हैं प्रिंसिपल कंपोनेंट्स। ठीक हो गया, समझ आ गई बात की? प्रिंसिपल कंपोनेंट्स क्या करते हैं, आपको ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं जिसकी बेस पे आप सेपरेट कर सकते हैं। आपके पास एक ये वाला पॉइंट ऑफ व्यू आ गया, आपके सारे खिलौने आ गए आपके पास। अब आपने क्या करना है, इस पॉइंट ऑफ व्यू से आप एक स्लाइड बनाएं। स्लाइड का क्या मतलब है कि इधर आप खड़े हुए हैं इस पॉइंट ऑफ व्यू पे, यहां से आप अपने खिलौने इस साइड पे स्लाइड करवाना स्टार्ट कर दें, ठीक है। और इसको हम बोल देते हैं साइज की बेस पे, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अब क्या होगा, आपके जो बड़े खिलौने हैं ना वो एंड पे चले जाएंगे, जो एक जैसे बड़े खिलौने हैं, ठीक है, और जो छोटे हैं वो यहां पे पास पास रह जाएंगे, जो उससे छोटे हैं वो पास पास रह जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ, ये प्रिंसिपल कंपोनेंट हमें ये बता रहा है कि जनाब ये जो बड़े खिलौने हैं ये आपस में एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, ठीक है। जो ये वाले पॉइंट इकट्ठे हैं, जितना कोई पॉइंट इकट्ठा होगा दे आर प्रिटी सिमिलर, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज, जितना कोई पॉइंट दूसरे से दूर होगा that means they are that much different from each other, ठीक है। ये बड़े खिलौने, big ones, these are medium ones and these are small ones, ठीक है। तो आपको पता है कि साइज की बेस पे जब हमने उसे स्लाइड किया एक पॉइंट ऑफ व्यू से, उसकी बेस पे हम बड़े, दरमियाने और छोटे खिलौनों को सेपरेट कर पा रहे हैं। पहली चीज क्लियर हुई, समझ आ गई। अब हमने क्या करना है, अब देखिएगा, अब हमने ये करना है कि इन्हीं की निस्बत पे एक और स्लाइड क्रिएट कर लेनी है, इन्हीं खिलौनों की एक और स्लाइड। वो स्लाइड क्या होगी, वो स्लाइड एक सेकंड स्लाइड होगी दैट मस्ट बी परपेंडिकुलर या राइट एंगल पे हो पहले की निस्बत। फॉर एग्जाम्पल मैं एक स्लाइड इधर को करता हूं, ये वाली एक और स्लाइड बनाता हूं, ठीक है। बाय द वे ये जो साइज की बेस पे या किसी भी चीज की बेस पे हम चीज को सेपरेट किया फर्स्ट पे, इसको बोलते हैं पीसी वन, ठीक है। दूसरा क्या होगा हमारा, दूसरा देखते हैं आप कौन सा है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं कि यार इनमें से जिसकी शेप डिफरेंट है उनको इस पे स्लाइड करा दो, सही है। अब मैं आपको बात समझाने वाला हूं, बड़ी गौर से देखिएगा। शेप की बेस पे इधर स्लाइड करा दो। This is by the way called PC two, simple example. दूसरा प्रिंसिपल कंपोनेंट, हमने क्या करना है, अब इस प्रिंसिपल कंपोनेंट पे एक और पॉइंट ऑफ व्यू बनाना है कि यही खिलौने अब जिसकी शेप एक तरह की है, फॉर एग्जांपल जो गोल वाले हैं वो यहां पे आ जाएं, तो कोन वाले यहां पे आ जाएं, जिनकी कुछ इस तरीके से शेप है वो यहां पे आ जाएं, जिनकी फॉर एग्जांपल इस तरीके से शेप है वो यहां पे आ जाएं, ठीक है। So this is another slide that is separating those small ones into another category. अब क्या होगा, ये सारे के सारे वहां पे डिवाइड हो जाएंगे। ये जो स्मॉल हमने बताए थे ना, ये अपनी शेप के हिसाब से भी डिवाइड हो जाएंगे। ठीक हो गया, समझ आ गई बात की। अब शेप और साइज हमारे पास दो PC one and PC two बन गए, ठीक है। अब इसी तरीके से आपके डेटा पे डिपेंड करता है कि आपके PC one, PC two यानी कि पीसीज कितने बनने हैं, हाउ मैनी। मतलब ये कि हर पीसी की बेस पे आपकी वेरिएशन काउंट होती है। वेरिएशन का मतलब है कि आपकी खिलौने या आपके डेटा पॉइंट में वेरिएशन किस फैक्टर की बेस पे आ रही है, ठीक है। अब गौर कीजिएगा, साइज जो है ये 90% कंट्रीब्यूट कर रहा है आपकी डिफरेंशिएशन में, ठीक है। PC2 यानी कि शेप जो है ये 5% कर रही है कंट्रीब्यूट, तो 90% फिर 5%, फिर तीसरा आ जाता है 2.5%, चौथा आ जाता है 0.5% and so on and so forth. मतलब ये कि ये PC1 बना, ये PC2 बना, इसका मतलब है 95% of the differentiation in the data can be due to these two PC ones, uh, PC1 and PC2 principal components. मतलब ये दो पॉइंट ऑफ व्यू ऐसे हैं जो आपका पचानवे फीसद काम कर देंगे, ठीक है। पचानवे फीसद काम हो गया। इसका मतलब क्या है कि बाकी जो है ये बताएंगे जरूर हमें कि इतनी वेरिएशन है, लेकिन कोई इतनी खास एडिशन नहीं करेंगे परसेंटेज में, सही है। तो इस वजह से आप इन चीजों को चेक करने के लिए कि कौन से पीसी की कितनी वेरिएशन है, you draw a plot called scree plot. Scree plot, ये प्लॉट आपको बताता है कि पीसी वन की इतनी वेरिएशन होगी, पीसी टू की इतनी होगी, पीसी थ्री की इतनी, पीसी फोर की इतनी, five six seven eight and यहाँ पे खत्म हो जाती है फिर। और इसी के ऊपर आपका कुछ इस तरीके से करके एक लाइन सी भी बनती है।
ठीक है, मतलब आप इस तरीके से इसकी एक लाइन से भी बनाते हैं और ये राइट स्क्यूड होती है हमेशा। ठीक है, क्यों? क्योंकि वेरिएशन ज्यादा से कम की तरफ आ रही है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप सिर्फ PC1 and PC2 को ड्रॉ कर लें, PC1 and PC2 को आपस में ड्रॉ कर लें, then you can actually differentiate between the features. ठीक है, और उनका रिलेशनशिप देख सकते हैं। अगर कोई पास पास है, मतलब पॉइंट्स अगर पास पास हैं, तो इसका मतलब वो आपस में एक दूसरे के साथ लिंक्ड हैं। अगर पॉइंट दूर दूर हैं तो आपस में एक दूसरे के साथ फर्क में है। अब बात सुनिएगा, मुझे एक चीज यहाँ पे सिर्फ आपको क्लियर करनी है और आपसे बल्कि पूछनी है, बड़े होशो हवास में देखिएगा। एक पॉइंट यहाँ पे है ब्लू और रेड है यहाँ पे, फिर है ग्रीन यहाँ पे और ग्रीन यहाँ पे। ये मैंने चार पॉइंट्स लगाए। हमारे पास, मैं आपसे पूछूँगा एक क्वेश्चन, उसका मुझे आंसर दीजिएगा। ब्लू से रेड ज्यादा डिफर कर रहा है या ग्रीन ज्यादा डिफर कर रहा है? मतलब ब्लू और रेड में ज्यादा डिफरेंशिएशन है या ब्लू और ग्रीन में? बड़ा सोच के जवाब दीजिएगा। मैंने आपको अभी बताया है PC1 यहाँ पे होता है, PC2 यहाँ पे, उन चीजों को मद्देनजर रख के जवाब दीजिएगा। चलिए आपको एक और एक और बात यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। PC1 के ऊपर जो वेरिएशन है वो नाइंटी, 90% रोल है उसका। PC2 के ऊपर जो वेरिएशन है उसका 5% है रोल इन टोटल वेरिएशन। तो मतलब ये है कि अलोंग PC1 अगर इतना सा भी पॉइंट दूर है उसमें वेरिएशन ज्यादा है as compare to PC2। क्यों? क्योंकि वो 90% वेरिएशन की हामिल है ना PC1। तो along that slide the points are closer to each other. ठीक है, मतलब स्केल इसका डिफरेंट है as, as compare to this one. अगर आप 90 की बात करें तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जितना डिस्टेंस ज्यादा होगा उतनी वेरिएशन ज्यादा होगी, लेकिन अगर इन दोनों को आपस में कंपेयर करें तो यहाँ वाला वेरिएशन फिर भी ज्यादा है कदरे कंपेयर टू PC2। क्यों? क्योंकि उसकी वेरिएशन में पार्ट 90% है।
तो उसका जो डिस्टेंस है point A to point B वो ज्यादा वेरिएशन कॉज कर रहा है देन द वाई एक्सिस, ठीक है। और इसी वजह से जब आप PCA प्लॉट बनाते हैं, आप वाई एक्सिस वाली वेरिएशन को कम कंसीडर करते हैं compare to the X axis पे जो पीसी वन वाली होती है। अब समझ आ गई है ब्लू और रेड की वेरिएशन क्यों ज्यादा है आपस में। यानी कि मैं आपको एक बात एक और समझा देता हूं, ये बात का एक और पॉइंट है यहाँ पे। आप देखें स्मॉल, मीडियम और लार्ज तीन साइजेस हैं। बिग और स्मॉल आपस में अगर देखे जाएं तो वेरिएशन तो बहुत ज्यादा ना। एक खिलौना आपकी पूरी कार है जिसमें बच्चे बैठ सकते हैं, एक वो कार है जो आप हाथ में पकड़ के चलाते हैं, मतलब वो ऐसे पीछे करके नहीं छोड़ते, ठीक है। दोनों कारें ही हैं लेकिन एक छोटी है एक बड़ी है, तो इसका मतलब जमीन आसमान का फर्क है। 95% आपके खिलौनों में तो वेरिएशन वही है। अब वो कार के ऊपर प्रिंट कैसा है डजेंट मैटर, समझ आई बात की। कार की शेप तो कोनी है, मर्सिडीज बनाई है या ऑडी बनाई है, डजेंट मैटर। क्यों? क्योंकि बेसिकली तो आपको ज्यादा फर्क से है ना मतलब, ठीक है। इसी वजह से यहां पे हमने स्मॉल को सेग्रीगेट किया था फर्दर यहां पे, ठीक है, समझ आई बात की। तो आप इस तरीके से वेरिएशन को देख सकते हैं। तो ये पॉइंट कभी नहीं भूलना लाइफ में आपने, जब PCA की बात हो रही है कि वाई पीसी वन का डिस्टेंस जो है वो ज्यादा मैटर करता है देन पीसी टू डिस्टेंस, उसकी रीजन यही है, ठीक है। यहां पे समझ आ गई आपको। इसकी एक और मिसाल आपको मैं देता हूं, बड़ी आला किस्म की मिसाल। आप एक क्राइम सीन पे हैं, ठीक है, और आप एक क्राइम सीन की गुत्थी सुलझा रहे हैं। सिंपली ये है आपका नोटिस बोर्ड जिसके ऊपर वो धागे लगा के उन्होंने पॉइंट नहीं लिखे होते, कहीं पे तस्वीर लगाई होती है, कहीं पे उन्होंने इस तरीके से करके ऐसे रेशे बनाए होते हैं, यहाँ पे स्टिकी नोट लगा हुआ है, so on and so forth. तो आपके पास ये सारे का सारा इंटेंगल हुआ पड़ा होता है, ठीक है, ये सारे का सारा इंटेंगल हुआ है with a lot of information. सही हो गया। आप क्या करते हैं, हमेशा देखते हैं कि यार ये वाला पॉइंट इससे नहीं मिल रहा, ये वाला पॉइंट इससे नहीं मिल रहा, ये वाला पॉइंट इससे नहीं मिल रहा, so how can we resolve that. तो वो क्या करते हैं, एक पॉइंट ऑफ व्यू तलाश करते हैं जिससे आगे से आगे कड़ियां मिलती रहती हैं। समझ आई बात की? वो एक पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो ढूंढना ही मुश्किल होता है। समझ आई? तो क्राइम सीन के अंदर वो पॉइंट ऑफ व्यू अगर आपको मिल गया जिसको हम प्रिंसिपल कंपोनेंट कहते हैं, तो वो पीसी वन होगा क्योंकि उसी से आगे चल रहा है। वो अगर 95% आपके गुत्थी को सुलझा रहा है ना, बाकी सिर्फ उसको सपोर्ट करने के लिए होते हैं कि हाँ भी फर्क है, ये देखो फर्क है, ये देखो फर्क है, ठीक है। सो कीप इन माइंड, जब भी हमारे पास कोई पीसी वन, पीसी टू, पीसी थ्री चल रहा होता है, वो पहले वाले के ही बेस पे ही उसको सपोर्ट कर रहे होते हैं। ओके, अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप सिर्फ दो स्लाइड्स बना लें, जो मैंने स्टार्ट में स्लाइड की बात की थी पीसी वन और पीसी टू की, that is more than enough to segregate your data. सही है, मतलब छोटे आलू बड़े आलू अलग अलग करने वास्ते इनफ है, सही है। बट आपके पास बाकी पीसीस की भी वैल्यू होती है, तो ये हम कहाँ से देखते हैं और कैसे ये बनाई जाती है, इसको भी जरूर हम देखेंगे। बट बिफोर दैट अब यहाँ पे हम लिखते हैं PCA क्या होता है, ठीक है, PCA क्या होता है इसको डिफाइन करते हैं, फिर हम आगे चलते हैं। समझ आ गई है बात की पीसी वन पीसी टू क्या होता है, प्रिंसिपल कंपोनेंट क्या है। आप यकीन माने अगर ये आपको याद रहेगा ना, बेशक आप Machine Learning इंजीनियर भी नहीं है, आपकी रिसर्च में बड़ा रोल है इसका। खास तौर पे ये जो बंदे रिसर्च पेपर्स लिख रहे हैं ना आजकल, उनको मैं बता दूं कि इसका बहुत बड़ा रोल है। अगर पीसी वन किसी को समझ में आता है ना, आप यकीन माने आप अच्छे साइंसदान हैं। There are many many people out there. मैंने एक दो बंदों को PC one plot, PCA plot बना के दिखाया, आप यकीन माने उन्हें समझाना मेरे लिए मुश्किल हो गया था, उनको समझ नहीं आ रही थी। आप लोगों को बेसिक्स का पता है, इस वजह से आपको समझ आ रही है। सो, अब अगर आप PCA प्लॉट बनाते हैं तो आपके पास कुछ चीजें रिजॉल्व हो जाती हैं। पहली चीज क्या है, you can work with multivariate analysis. क्यों? क्योंकि PCA प्लॉट आपको मल्टीपल वेरिएबल्स यानी कि मोर देन टू वेरिएबल्स का आपस में लिंक निकाल के दे देता है कि कौन किसके साथ कितना रिलेटेड है। जाहिर बात है जो पॉइंट्स इकट्ठे आ रहे हैं वो रिलेटेड नहीं हो जाएंगे। मैं आपको एक मिसाल दे देता हूं, आपको याद हो जाएगी। ये रेड पॉइंट है सारे और ये हमारे पास पीसी वन है और पीसी टू है। मैं लिखूंगा नहीं, सिर्फ आपको बता रहा हूं। ये हैं ग्रीन पॉइंट्स और ये है ब्लू पॉइंट्स। तो आपको प्लॉट देख के पता चल जाएगा कि ये रेड वाला फीचर है और ग्रीन वाला फीचर है, ये आपस में एक दूसरे के साथ लिंक है। रिलेशन उसका क्या है वो विल सी आफ्टरवर्ड्स। और जो ब्लू वाला है इन दोनों से फर्क में है, वो बिल्कुल डिफरेंट है। सही है, समझ आ गई बात की। अब इसी बेस पे हम आगे चलते हैं। यहां पे एक बात मैं अभी क्लियर कर दूं आपको, आपका डेटा PCA प्लॉट से पहले स्केल होना मस्ट है, जरूरी नहीं मस्ट है। This is a must thing, otherwise PCA नहीं कर सकते आप। रीजन क्या है, आपकी स्लाइडें इतनी इतनी बड़ी हो जानी है, फर्क वैसे ही इतना पड़ जाना है। मैं मिसाल दूं आपको, देखिएगा, ये मैंने स्मॉल और बिग का बनाया था प्लॉट, याद है ऊपर खिलौनों का। अगर स्मॉल का मतलब है टू मिलीमीटर, मैं एक मिसाल दे रहा हूं, और टू मीटर, दो मीटर का मैं कर लेता हूं स्मॉल अपनी तरफ से खिलौना।
एज कंपेयर टू दैट अगर एक मेरे पास 100 मीटर वाला भी है, ये तो बहुत दूर नहीं चले जाने पॉइंट। तो अगर डेटा स्केल होगा तो पीसी वन और पीसी टू का फर्क सेम स्केल पे आ रहा होगा, बट वेरिएशन डिफरेंट काउंट हो रही होगी, ठीक है। तो इस वजह से डेटा को स्केल मस्ट करें, data must be scaled, data must be scaled, इसके बगैर गुजारा नहीं है, ठीक है जी। अच्छा, मल्टीवेरिएट आप एनालिसिस करते हैं, वेरिएबल्स का लिंक फाइंड आउट करते हैं, क्लोजनेस फाइंड आउट करते हैं, उनकी डिस्पर्शन, वेरिएशन सब कुछ इसके अंदर आपको पता चल जाता है, ठीक है। अब ये सिंप्लीफाई करता है आपका, सिंप्लीफाई द डेटा, फिर इजी टू विजुअलाइज है। मैंने मेन पॉइंट इसका ये आपको बताया, this is very easy to visualize. कैसे एक प्लॉट के अंदर आप पूरे के पूरे वेरिएबल्स को ड्रॉ कर देते हैं, सही है। जितनी मर्जी स्लाइड्स का डेटा हो आप एक प्लॉट में 95 टू 80%, अ, 95 टू 98% तक की फर्क देख सकते हैं। अब आगे चलते हैं, फिर ये डायमेंशनैलिटी को रिड्यूस करता है, क्योंकि ये प्लॉट ही Dimensionality Reduction के अंदर आ रहा है, so you know that dimensionality को रिड्यूस क्या कर रहा है, जो हाई डायमेंशन का डेटा है उसको लो डायमेंशन पे ला के हमें फर्क दे रहा है कि ये फर्क है इन चीजों में। अब इसकी कोई थोड़ी सी अंग्रेजों वाली एक डेफिनेशन मैं आपको दिखा देता हूं और फिर हम इस पे बात करते हैं। ये एक, अच्छा जी, यहाँ पे PCA और principal component analysis is a method used in machine learning and statistics. ये Machine Learning और Statistics दोनों में यूज होता है ये मेथड, मतलब है Statistics का मेथड है। आपने देखा होगा अक्सर औकात PCA प्लॉट जो है वो जिनको Machine Learning नहीं भी आती वो भी बना रहे होते हैं। What it can do to simplify and reduce the dimensions of data, जो मैंने आपको पहले बताया, ठीक है। The goal of PCA is, क्या गोल है उसका? To identify patterns. पैटर्न्स क्या है कि कौन सा डेटा किसके साथ कितना लिंक है, कितना नहीं लिंक, कौन सा कितना कोरिलेट कर रहा है, कौन सा नेगेटिवली कौन सा पॉजिटिवली कोरिलेट कर रहा है, to see in one place.
And to detect the correlation between variables. Correlation का मतलब यही नहीं है कि पॉजिटिव ही देखना है, डिफरेंसेस जो होते हैं वो नेगेटिव कोरिलेशन ही होता है ना, कि इसमें और इसमें ये इतना फर्क है। So we will also see the relationship and differences, जिसको हम वेरिएशन बोलते हैं। समझ आ गई? अब इसकी एक छोटी सी मिसाल और है। If dimensions are lines और paths that the data can walk along. बहुत अच्छी एग्जांपल है आपको समझाने के लिए कि डायमेंशंस क्या होती हैं। एक डेटा आपके पास, वो अगर उन लाइनों या उन पाथ्स पे चलता है जिनको हम डायमेंशंस बोलते हैं, then having a lot of dimensions can be like having too many paths. नहीं समझ आई? मतलब ये आपका डेटा है और ये हाई डायमेंशन है, मतलब ये कि ये डेटा इतनी डायमेंशंस पे चल रहा है। डायमेंशंस का मतलब है फीचर्स अगर आपके बहुत ज्यादा हैं, डायमेंशन उनकी बहुत ज्यादा हैं और हर किसी का फर्क है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि डेटा को पाथ सही नहीं मिलना कि मैं इस साइड पे जाऊं, इस साइड पे जाऊं, इस साइड पे जाऊं, इस साइड पे जाऊं या इस साइड पे जाऊं, ठीक है। अब इससे क्या होता है, it can make it really hard to find the most important paths. समझ आई बात की जो हमने स्लाइड पे किया। अब डेटा को बहुत मुश्किल है समझाना कि भाई तुमने इस पाथ पे जाना है या इस पे जाना है, इस पे जाना है या इस पे जाना है, इस पे या इस पे, इस पे या इस पे। एक तो तरीका यह है कि सभी को टेस्ट करके देख लो कौन सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरा यह है कि सभी को विजुअलाइज करवा के देख लो एक जगह पे कौन सा इंपॉर्टेंट है। तीसरा ये है PCA प्लॉट उसका बना के देख लो, PCA एनालिसिस करके देख लो, जिसे हम प्रिंसिपल कंपोनेंट PCA करके देख लो, Principal Component Analysis जिसे बोलते हैं। और यही तो हमें बताता है ना कि ये वाला फीचर जिसे हम पीसी वन कह रहे हैं, it can take more than this thing, the other one can take more than that. So दो स्लाइड्स या दो तरीके पे हम कर लेते हैं उसे डिवाइड। इससे क्या होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट्स को सिंप्लीफाई कर देता है, जिन्हें हम प्रिंसिपल कंपोनेंट्स बोलना स्टार्ट कर देते हैं कि this is called principal component now, and getting rid of less important ones. Dimensionality खुद ही रिड्यूस हो गई, ठीक है। समझ आई बात की? अब इसी चीज को हम किस तरीके से परफॉर्म करते हैं डिफरेंट डेटा में, उसको हम देखेंगे। But now comes my question, अब कौन कौन सी इंपॉर्टेंट की टर्म्स हैं इन PCA? PCA जब हम करते हैं, यानी कि principal component analysis, which terms do we need to be careful about?
ठीक है, मैं कैम को सेट करता हूँ। तब तक आप मुझे बताएंगे जरा कि कौन कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट हैं फॉर अ PCA प्लॉट या PCA एनालिसिस, जिसके अंदर एक तो मैंने आपको बता दी है जिसको हम स्टैंडर्डाइजेशन भी बोलते हैं, स्केलिंग या स्टैंडर्डाइजेशन। दूसरी कौन सी है? कोवेरियंस। तीसरी कौन सी है? आइगन वेक्टर। चौथी कौन सी है? आइगन वैल्यूज। अब आपने मुझे बताना है कि ये जितनी भी मैंने आपको चीजें बताई हैं ये क्या-क्या होती हैं, ताकि मुझे पता लगे कि यार आप लोग मेरे साथ काम कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे। चलें मैं एक चीज मीन वाइल आपको क्लियर कर दूं, फिर इनकी तरफ जाते हैं। वो चीज ये है कि जब आप एक्स और वाई पे कोई डाटा, डाटा प्लॉट करते हैं ना, तो आपका पीसी वन कुछ इस तरीके से भी बन सकता है कि ये पीसी वन है इस साइड पे, ठीक है, और इससे राइट एंगल पे आपने बनाना होता है पीसी टू। मेरा राइट एंगल ही खराब हो गया, this one, this is PC two. तो हम क्या करते हैं असल में इनको इस साइड पे रोटेट करके हम ऐसे ड्रॉ कर देते हैं फिर, ठीक है, पीसी वन और पीसी टू, क्योंकि ये पॉइंट ऑफ व्यू है ना इनसाइड द डेटा, तो इस वजह से इसको रोटेट करके हम सीधा कर लेते होते हैं बाद में। यूजुअली ये प्लॉट में ही होता है, आपने खुद नहीं करना होता, but if you are calculating something तो आप एक्स और वाई पे डेटा प्लॉट करके उसके बाद पीसी वन और पीसी टू को ड्रॉ करते हैं। ये अभी एक वानिया ने तस्वीर भेजी थी, इस वजह से मैंने इसको क्लियर किया है कि आप लोग परेशान ना हो जाए, ठीक है। इसको रोटेशन बोलते हैं बेसिकली, ठीक है। हाँ जी, पहली, पहला क्वेश्चन आपसे, डायमेंशंस क्या होती हैं? क्योंकि हम मल्टी डायमेंशन प्लॉट को देख रहे हैं, डायमेंशंस हम किसे कहते हैं? डायमेंशंस, क्या होती हैं, ठीक है, जिसको हम Dimensionality Reduction बोल रहे हैं वो क्या चीज है। सेकंड क्वेश्चन ये है कि इंपॉर्टेंट की टर्म्स कौन कौन सी हैं पीसी के, PCA प्लॉट के लिए या पीसी को Principal Component Analysis के लिए। Machine Learning की जुबान में डायमेंशंस हम फीचर्स को बोलते हैं, और वैसे अगर डायमेंशंस की बात की जाए वो वाली चीजें जिनके ऊपर हम डेटा को प्लॉट कर सकें, यानी कि एक फीचर यहाँ पे, एक फीचर यहाँ पे डेटा प्लॉट हो गया, जी फीचर यहाँ पे आ सकता है, फिर उसके बाद एक और फीचर आप लेके आ सकते हैं अगर डायमेंशन ज्यादा बढ़ानी हो। It's not possible in four D dimension तो होती नहीं है, जाहिर बात है थ्री डी में आप कर सकते हैं, उसके बाद आपको मल्टी डायमेंशन प्लॉट की तरफ जाना पड़ता है, that is another thing. Features भी इन्हें कह सकते हैं, ठीक है, कुछ पैरामीटर्स भी बोलते हैं इन्हें, बेसिकली आपके कॉलम्स इन द डेटा, आप वो भी ये बात कर सकते हैं, कॉलम्स, ठीक है, समझ आ रही बात की। वो वाले कॉलम्स अगर Machine Learning आप नहीं कर रहे तो आप इन्हें कॉलम्स डायरेक्टली कह सकते हैं या वेरिएबल्स कह सकते हैं, यानी कि आपके वो वाले पॉइंट्स जिनको आपने कैलकुलेट करना है, ठीक है, फीचर्स, वेरिएबल या समथिंग लाइक दैट। तो जितने ज्यादा फीचर है उतनी ज्यादा डायमेंशन है, and then you have to find out the PC one plot to reduce those dimension. वही तो हमारा काम है ना Machine Learning में, इंपॉर्टेंट वंस को लेके आना, नॉन इंपॉर्टेंट वंस को निकाल देना। अच्छा, की टर्म्स कौन कौन सी, उसकी तरफ जाते हैं। पहली की टर्म है प्रिंसिपल कंपोनेंट। क्या होता है Principal Component? पहली की टर्म ये है जिसको हम पीसी बोलते हैं, one two so on and so forth. दूसरी है आपकी वेरिएशन, जिसको हम लेते हैं कोवेरियंस मैट्रिक्स के अंदर, ठीक है, को वेरिएशन, कोवेरियंस मैट्रिक्स, इसको मैं बोल देता हूं। कोवेरियंस मैट्रिक्स क्या होता है इसको भी हम देखते हैं, डोंट वरी, आपने भी पढ़ा होगा। चीजों की वेरिएशन, दो चीजों की इकट्ठी वेरिएशन, कोवेरिएशन, पॉजिटिव नेगेटिव, दरमियानी, इधर उधर की सारी चीजें इसमें हम देखेंगे, डोंट वरी। मैं सिर्फ आपको पहले बता दूं कि कौन कौन सी चीजें हमने यहाँ पे पॉइंट आउट करनी है अपने पास। फिर आता है जनाब eigen vectors and then eigen values as well, और ये दोनों चीजें आपके प्रिंसिपल कंपोनेंट्स के साथ मैच होती हैं, उसके थ्रू आती हैं। बड़ी डिटेल में हम इसको देखने वाले हैं। इसके अलावा कौन सी टर्म है और जो PCA के अंदर आती है?
मैंने अभी आपको बताई एक स्क्री प्लॉट मैंने आपको बताया जिसके थ्रू आप चेक करते हैं कि कितनी वेरिएशन है, कौन सा प्रिंसिपल कंपोनेंट कितनी वेरिएशन दे रहा है। इसके अलावा वेरिएशन रेशो जो होती है ना, वेरिएंस रेशो, वो आप अच्छा चलें एक यहाँ पे एक और चीज हम देखते हैं, डिफरेंस बिटवीन, आप अगर एक छोटी सी कीवर्ड यहाँ पे अभी चेक कर लें तो आपके लिए इजी हो जाएगा, वेरिएंस वर्सेस कोवेरिएंस। वेरिएंस और कोवेरिएंस क्या होता है इसको जरूर देखिएगा अभी, ठीक है। देन हमारे पास अगली चीज है लोडिंग स्कोर। एसवीडी जो है वो मेथड है सिंगल वैल्यू, सिंगुलर वैल्यू डीकम्पोजिशन का, वो हम देखते हैं उसको जी। इसके अलावा आउटलायर्स तो डेटा में होने हैं ना, जारी बात है, स्टैंडर्डाइजेशन, स्केलिंग, वो तो अजम्पशन में आनी है ना। By plot, yes. Any other term जो आपको टर्म भी होनी चाहिए ना, ये नहीं कि बस सिर्फ हम जो चैट जीपीटी बता रहा है वो लिखी जानी। चैट जीपीटी की वेरी जो इंफॉर्मेशन है ना उसकी वेरिफिकेशन कहीं पे नहीं, सो कीप इन माइंड। आगे जो आ-, आने वाली दुनिया में रोले पढ़ने हैं ना वो यही पढ़ने हैं। हाँ जी, कहाँ से देखा चैट जीपीटी से, तो वो तो करेक्ट नहीं है, सारे का सारा करेक्ट नहीं होता। So you have to be very careful about that. Start करें जी, जो जो टर्म्स हैं इनको पढ़ना। रेडी हैं, थक तो नहीं गए? ये एक इंटरेस्टिंग चीज है, इस वजह से गौर से देखिएगा। सबसे पहले हमने प्रिंसिपल कंपोनेंट को देखना है और इसकी डेफिनेशन मैं आपको बताता हूँ कि प्रिंसिपल कंपोनेंट क्या होता है, फिर हम आगे चलेंगे। अब जारी बात है प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस से आपको समझ आ गई होगी, but we will see that now again. Number one is, मैं यहाँ पे आके यूरोपियंस की तरह ही वन लिखने लग गया, प्रिंसिपल कंपोनेंट। इसकी डेफिनेशन ये है, डेटा आपके पास पहले से काफी ज्यादा डायमेंशंस वाला है, ठीक है। मिसाल मैंने आपको दी कि इस तरीके से आप डिफरेंट डायमेंशन का डेटा रखते हैं, इसी से आपको समझ आ जानी है आपके P-, PC क्या होता है, प्रिंसिपल कंपोनेंट। इसी के अंदर से एक नया तरीका दरियाफ्त करके पॉइंट ऑफ व्यू फाइंड करना, यानी कि new dimension inside the data from the data, जो हमें इसको सेपरेट करने के लिए हेल्प करे। दीज आर कॉल्ड पीसी, यानी कि प्रिंसिपल कंपोनेंट। PC one, PC two, यानी कि ये पहला और ये दूसरा। उन्हीं सारे फीचर्स की बेस पे एक नया तरीका या नया पाथ तलाश करना, जो मैंने आपको एग्जांपल दी नहीं था कि डेटा है, डेटा का लाइनें हैं या पाथ है जिस साइड पे वो जा रहे हैं, ठीक है। सो इसको अगर मैं यहाँ पे डिफाइन करूं तो यही कहूंगा these are the new directions और dimensions in the data that PCA finds. और ये कैसे फाइंड आउट होता है? PCA एनालिसिस के, मतलब प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस के थ्रू। तो इसको मैं बोलूंगा न्यू पाथ्स, या इसको डायरेक्शन बोलता हूं, और डायमेंशंस, ठीक है। न्यू पाथ, डायरेक्शन और dimension in the data that PCA finds, यानी कि प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस जिस डेटा को आपके सामने डिफाइन करे इनटू डिफरेंट डायरेक्शंस और डायमेंशंस, उसको हम कहते हैं। अ, पहले आप लोग अगर मेरी बात सुन लें, चैट की तरफ बाद में जाइएगा, ठीक है। अब इसको एक फर्दर एग्जाम्पल और डेफिनेशन में मैं फिर से लेके जाता हूं, और वो सेम चीज है। अगर आप गौर करें, ये सभी कुछ जो भी मैंने यहां पे किया है, ये जो पीसी वन फाइंड आउट किया है, ये बाकी फीचर्स का लीनियर कॉम्बिनेशन है। समझ आई? यानी कि एक ये था फीचर, एक ये था फीचर, एक ये था फीचर, इन तीनों का एक लीनियर कॉम्बिनेशन ये वाला जो है, ये है पीसी, ठीक है, प्रिंसिपल कंपोनेंट, यानी कि वो पॉइंट ऑफ व्यू जो हमें डिफरेंशिएट करने में हेल्प करेगा, इन तीनों की बजाय हम उस पे चलते हैं। So this is called PC. इसको हम ये भी तो लिख सकते हैं ना, लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ डायमेंशंस या फीचर्स, ठीक है। इसको हम बोलते हैं linear combination of multiple features.
ठीक हो गया जी, समझ आ गई इसकी PCA की, अ, पीसी की, सॉरी। अब ये जो मल्टीपल फीचर्स है ना, ये ओरिजिनल फीचर्स होते हैं, और जब पीसी होता है ये न्यूली क्रिएटेड होते हैं, which is only for the sake of PCA, यानी कि एनालिसिस के लिए होते हैं न्यू फीचर्स। इसका मतलब ये नहीं कि आप ये उठा के डेटा में ऐड करने लग जाएंगे, they are just there to give you कि इन ओरिजिनल में से कौन से इंपॉर्टेंट हैं। ठीक हो गया, समझ आ गई बात की? काफी लोग मेरी बात नहीं सुन रहे तो इस वजह से मैं चैट बंद कर दिया, गलत बात है ये। ठीक है, समझ आ गई बात की? पीसी न्यू फीचर्स, ओरिजिनल जो है वो आपके ओरिजिनल फीचर। सही हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास जो प्रिंसिपल कंपोनेंट है, it's a kind of linear conversion of all the features, या लीनियर कॉम्बिनेशन भी आप कह सकते हैं, यानी कि सारे फीचर्स को मिला के आप एक लाइन जनरेट कर लो, और उसी लाइन को मैं अगर बेस्ट फिटेड लाइन कहूं तो गलत तो नहीं होगा। समझ रहे हैं बात को कि ये वही लाइन है ना जो डिफरेंट फीचर्स के बेस पे आ रही है। तो अगर ये वाली लाइन ही गलत बने तो इसका मतलब है कि आपके पीसी वन की वेरिएशन बहुत वेरी करेगी। ठीक है, and we will assume that there. कैसे कि मैं पीसी वन की पहले कह रहा था नाइंटी परसेंट वेरिएशन है, अगर ये बेस्ट फिट लाइन ना हुई तो ये वेरिएशन रिड्यूस कर जानी है seventy percent, sixty percent, something like that. तो हमारा काम दो पीसी से नहीं चलना। फिर मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल इस वजह से दे रहा हूं, ये कब होता है वो भी मैं आपको बता देता हूं। ये तब तब होता है जब जब आपके पास डेटा बहुत ज्यादा है, कि डेटा के अंदर खुद इतनी वेरिएशन है, वो वेरिएशन कॉज कर रहा होता है आपके PCA एनालिसिस के भी। ठीक है जी। अब पहला पीसी यानी कि PC one shows the most variation.
ठीक है, जो मैंने आपको ऊपर बताया, PC two second most, PC three third most, and so on and so forth. ठीक है, अब अगर मैं मैथमेटिशियन होता और आपके दिमाग खराब करने होते तो मैं यहाँ पे लिखता PCN and N most. होते हैं ना ऐसे मैथमेटिशियन। अब आपको लेकिन एन की समझ आ रही है कि एन क्या है, तो कोई भी नंबर हो सकता है। सो, यही mathematics के पीछे बेसिक चल रही होती है और कोई इसमें मसला नहीं होता। सो नाउ यू नो कि किस तरीके से हमारे पास वेरिएंस या वेरिएशन आती है। ठीक है, अब इसी वेरिएशन को जो मैं बार बार वेरिएशन कह रहा हूं, आप इसको वेरिएंस या स्प्रेड इन डेटा कह सकते हैं, वेरिएंस या स्प्रेड इन डेटा। ठीक है जी, वेरिएंस की समझ आ गई। अब मैं आपको दोबारा से इसकी डेफिनेशन भी बता देता हूं कि वेरिएंस क्या होता है, ताकि आपको और क्लियर हो जाए। वेरिएंस जो है इन PCA, ये आपका मीन है फॉर एग्जांपल, ये एक पॉइंट, इससे राइट साइड पे कितना डेटा है और लेफ्ट साइड पे कितना डेटा है। वही चीज अगर मैं आपको ऐसे ड्रॉ करके दिखाऊं तो आपको वेरिएशन, वेरिएंस समझ भी आ जाना। याद है कि ये आपका मीन है और लेफ्ट और राइट साइड पे आपका वेरिएशन जा रही है। तो इसका मतलब है spread of the data, spread of the data from mean. सही हो गया, ठीक है, वेरिएंस की समझ आ गई आपको। अब मैंने जब आपको ये वाली स्लाइड पहले वाली बताई थी पीसी वन, तो मैंने आपको ये भी बोला था ना कि इस स्लाइड पे आप छोड़ेंगे खिलौने तो वो ऐसे बड़े-बड़े सेपरेट हो जाएंगे और छोटे-छोटे सेपरेट हो जाएंगे। ठीक है, ऐसे ही है। तो इसका मतलब ये है कि अगर ये वाला इस सभी का मीन है तो ये इसका वेरिएंस हुआ। ठीक है, अगर ये मीन है तो ये इसका वेरिएंस हुआ, समथिंग लाइक दैट। और अगर इसके पास आए तो ये इसका वेरिएंस हुआ।
सही हो गया। तो ये क्या कर रहा है, across the axis of PC one ये वेरिएंस जो है आपका बढ़ता जाएगा बेस्ड ऑन द डिफरेंशिएशन। यानी कि अगर छोटे साइज का तो उसका वेरिएंस कम ही होगा ना, जो स्टार्ट स्टार्ट में डिफर कर गए हैं। जो बड़े साइज के हैं वो सेपरेट जाके उनका वेरिएंस ज्यादा हो जाएगा। यहाँ पे एक और बात समझने वाली है, अगर कोई क्रोमेटोग्राफी का एनालिसिस किसी ने किया हुआ है या नहीं भी किया, साइंटिफिक काम है, उसके अंदर भी यही चीज होती है। जिनका मास कम होता है चीजों का वो पहले रुक जाती हैं, सॉरी वो बाद में रुकती हैं, और जिनका लाइटर वेट होती है वो पहले रुक जाती हैं। So there are many things in scientific knowledge जो इसी बेस पे चल रही होती हैं। थ्योरीज जो है एक दूसरे के फील्ड के अंदर इसी तरीके से घुस रही होती हैं। अगर मैं यहाँ पे एक स्टेटमेंट दूं वेरिएंस के बारे में, फॉर एग्जाम्पल मोर टेक्निकली अगर हम जाएं, जो वेरिएंस है it's the average of the square difference from the mean, ठीक है। यूजुअली ये होता है square difference from the mean. Squared क्यों करते हैं? ताकि इस साइड वाला नेगेटिव में ना आ जाए, लेफ्ट साइड वाला। PCA tries to maximize this spread in in the directions it finds, ठीक है। तो ये क्या करता है, इस स्प्रेड को मैक्सिमाइज करने की कोशिश करता है। क्यों, उसकी वजह क्या है? अगर आपके पास ये वाला डिस्टेंस तंग होगा तो ये एमी जानबूझ के पॉइंट्स के पास पास ही रहेगा और इसी क्लस्टर में रहेगा, ठीक है। और अगर यही आप इस डिस्टेंस को जितना वो जाता है इसको स्ट्रेच करने दें, so might be the possibility कि ये किसी और के साथ आपका रिलेशनशिप दिखा दे आपके डेटा का, सही है। और उसी को हम कोवेरिएंस भी बोलते हैं। We will go now to covariance, और आपको मैं बड़ी डिटेल में ये भी बता देता हूँ, आपको समझ आ जाएगी इंशाल्लाह। कोवेरिएंस, और साथ में मैं मैट्रिक्स भी लगा रहा हूँ। मैट्रिक्स क्या होता है आपको पता होना चाहिए, ये कालब को बोलते हैं, बचपन में आपने कुछ इस तरीके से चीजें पढ़ी होंगी ना, ठीक है। नहीं पता तो आपको पता होना चाहिए कि two four six three two one one two five, something like this. Okay, covariance matrix क्या होता है, and this is very important term in PCA. मैं यहां पे चैट ओपन करता हूं, आप प्लीज मुझे बताइएगा कि कोवेरिएंस मैट्रिक्स क्या है, आपको क्या समझ आती है। डेफिनेशन कॉपी करके ना दीजिएगा प्लीज। आपको क्या समझ आती है कोवेरियंस वेरिएंस मैट्रिक्स की अपनी जुबान में?
चलें, आपकी आ रही है डेफिनेशन, मैं साथ आपको दो लफ्ज बताऊंगा, आपको पता चल जाएगा। जॉइंट वेरिएबिलिटी यानी कि दो चीजों का इकट्ठा वेरी करना, डायरेक्शंस कोई भी हो डजंट मैटर, ठीक है, पॉजिटिव हो रही है नेगेटिव हो रही है दैट्स अनदर थिंग, लेकिन इसको हम बोलते हैं जॉइंट वेरिएबिलिटी। किस चीज की? ऑफ डेटास डायमेंशन। हमारा सारा काम इन्हीं चीजों के ऊपर तो है ना कि इसको कम करो उसको ज्यादा करो। ये क्यों ऐसे हो रहा है, ये क्यों इंपॉर्टेंट है कोवेरियंस मैट्रिक्स? और ये by the way square matrix होता है, ठीक है। स्क्वायर मैट्रिक्स के अंदर दो वेरिएबल्स या दो से दो, दो या दो से ज्यादा वेरिएबल्स किस तरह वेरी कर रहे हैं, ठीक है। स्क्वायर मैट्रिक्स वो आप देख लीजिएगा क्या होता है, मैं इस पे डिटेल में नहीं जाना चाहता। ये जो मैट्रिक्स बनाया मैंने पहले समझाने के लिए बनाया था, so you don't confuse with this one. Joint variability of data dimension ये क्यों है, मैं एक मिसाल देता हूं आपको। अगर आपके पास दो वेरिएबल इस तरह आ जाएं कि एक बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है, तो ये ज्वाइंटली एक साइड पे वेरी कर रहे हैं या बढ़ रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब ये है कि दोनों की डायरेक्शन सेम है। अगर आप एक को सिलेक्ट कर रहे हैं तो दूसरे को भी करना पड़ेगा, ठीक है। एक इस साइड पे कर रहा है और इतनी सी उसकी इंपॉर्टेंस है, एक इस साइड पे कर रहा है, इसकी इतनी इंपॉर्टेंस है। तो आपको पता है कि ये वाले से इसकी डायरेक्शन डिफरेंट है और ये ज्वाइंटली वेरी नहीं कर रहा। अगर ये एक साइड पे जा रहा है, ये दूसरी साइड पे जा रहा है, it's agreeing to this point, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट डायरेक्शन में। अगर मैं आपको एक और मिसाल दूं, इसकी मिसाल मैंने को बीसियों दफा दी है आपको आर स्क्वायर पढ़ाते हुए, कि एक बंदा आपसे मशवरा ले कि यार क्या करना चाहिए, आप कहते हैं मैथ रख लो, बड़े काम की चीज है। वो बंदा आपसे पूछता है, फिर एग्जैक्टली आपके ऑपोजिट करता है कि इन्हें गलत मशवरा ही देता होना, so that very in different direction, वो जाके बायो रख लेता है।
So this is how it works, ठीक है। सो यूजुअली आप क्या करते हैं, एक ओपिनियन को देख के उसके दूसरी साइड पे चले जाएं, तो वो भी इसी चीज की एग्जांपल है। बेसिकली जॉइंट वेरिएबिलिटी का इकट्ठा होना या डिफरेंट डायरेक्शन में होना डजेंट मैटर, बट जॉइंटली वो अगर वेरी कर रहे हैं तो वो उतने ही इंपॉर्टेंट होंगे जितना पहला होगा, ठीक है। अगर इसकी अगर और दूसरे जुबान में बात करें, इसी से आपके पास एक टर्म निकली है जिसको हम बोलते हैं eigen vectors of the matrix. Eigen vectors of the matrix, यानी कि आपके ये जो ऊपर मैट्रिक्स बना है कोवेरिएंस मैट्रिक्स, इसके आइगन वेक्टर्स क्या होते हैं, वो PCA कैसे कैलकुलेट करता है और एक मैट्रिक्स आपको आइगन वेक्टर्स कैसे देता है। जी, आपको अगर मैट्रिक्स का नहीं पता कि किस तरीके से वेक्टर्स उसके अंदर फाइंड आउट किए जाते हैं और क्या होता है, doesn't matter. By the way हमने मैथ की एक सीरीज चल रही है, उसमें ये चीज़ें बड़ी डिटेल में बताई जा रही हैं और उसके अंदर आइगन वैल्यूज, आइगन मैट्रिक्स कैसे निकलते हैं हमारे पास, और सॉरी आइगन वेक्टर्स कैसे निकलते हैं, यू कैन सी दैट। और PCA कैसे फाइंड, फाइंड होता है, आ, पीसी प्रिंसिपल कंपोनेंट कैसे फाइंड आउट किए जाते हैं, वो इसी मैट्रिक्स की बेस पे किए जाते हैं कि कौन कैसे वेरी कर रहा है, किस तरीके से और कहाँ पे, ठीक है। और आइगन वेक्टर्स भी ऐसे पता चलते हैं। हाँ जी, आइगन वेक्टर्स क्या होते हैं जी, अपनी जुबान में बताइएगा, AI की जुबान में नहीं। कोई बात नहीं, अपना टाइम लें, देखें। अगर आप बाद में भी इस रिकॉर्डिंग को देख रहे हैं तो प्लीज अपना टाइम लें और इस चीज को भी देखें, क्योंकि जब आप देखेंगे तो आपको फिर समझ आएगी, and then we will see it together. मैं यहाँ पे ना एक छोटी सी चीज लिख देता हूँ, आपको शायद समझ आ जाए।
क्लियर एग्जांपल नहीं आ रही। चलें ऐसा करते हैं, यहाँ पे पाँच मिनट की ब्रेक लेते हैं और इन पाँच मिनट में आप जरा सोचिएगा भी साथ साथ के आइगन वेक्टर्स क्या हो सकते हैं और वेक्टर्स की डेफिनेशन क्या है, और फिर हम छोटी सी डिस्कशन करेंगे आइगन वेक्टर्स किस लिए इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है, और आइगन वैल्यूज क्यों वेरिएशन को सम करके हम देखते हैं और क्यों eigen vectors are similar to PCs. ठीक है, जरूर देखिएगा। पाँच मिनट में आ रहे हैं, मैं अपनी घड़ी पे भी टाइम लगा रहा हूँ। तो ये पाँच मिनट का जो ब्रेक टाइम है हमारा अभी, और इसके अंदर आप सोचिएगा जरूर चलते फिरते। जी, we are coming back in five minutes.
अस्सलाम वालेकुम जी, वी आर बैक। और होपफुली अभी आपने देख लिया होगा कि किस तरीके से eigen vector and eigen values जो हैं वो आपकी काम करती हैं। अगर नहीं देखा तो मैं एक छोटी सी एग्जांपल आपको देता हूँ तो आपको समझ आ जाएगी। अगर आपने देखा है तो प्लीज़ चैट के अंदर अपनी ज़ुबान में बताइएगा कि किस तरीके से आइगन वेक्टर्स और आइगन वैल्यूज काम करती हैं। जी, आपको एक मैं मिसाल देता हूँ, अभी एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। मेरे पास ये चार डायरेक्शंस हैं, ठीक है जी। ये चार की चार डायरेक्शंस मेरे पास आप समझ लें कि एक आइगन वेक्टर है। ये वाला आइगन वेक्टर है, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, ठीक है। और ये एक बैलून के ऊपर प्रिंटेड है। अगर मैं थोड़ा सा ये बैलून के ऊपर प्रिंटेड है। आप इस बैलून में हवा भरते हैं तो ये एक्सपैंड करने लग जाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये एक्सपैंड करके कुछ इस तरीके से हो गया, लेकिन आप गौर करें कि ये डायरेक्शंस उसी डायरेक्शन में रहेंगी जहां पे पहले थी, लेकिन हमने इसके अंदर हवा का हुजम भर दिया। सो दीज वेक्टर्स जिनके ऊपर कोई असर नहीं होता किस चीज का, वैल्यूज का, वो बड़ी हो या छोटी हो, यानी कि स्केल जो मर्जी हो जाए उनका, लेकिन उनकी डायरेक्शन वही रहे जो पहले थी, उनको हम आइगन वेक्टर्स कहते हैं। और जो वैल्यूज जो इसमें हमने हवा भरी है, these are called eigen values, अगर आप इजी जुबान में समझें तो, ठीक है। अब अगर हम इसको इसकी डेफिनेशन में देखना चाहें तो क्या होता है, आपको पता है कि हमने यहाँ पे लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की है, ठीक है। जब भी लीनियर की बात आती है mathematics में, data science में, Machine Learning में, तो लीनियर अलजबरा जो है वो बेसिकली आपको अगर उसकी बेसिक्स पता है तो दैट्स ग्रेट, ठीक है। लीनियर अलजबरा के अंदर ये बड़ी डिटेल से आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर जो हैं वो बताए जाते हैं। तो अगर आपके पास एक मैट्रिक्स मौजूद है, ठीक है, और उसके अंदर, मेरी आवाज कट कट के आ रही है, अच्छा काफी लोगों को आ रही है, ठीक है। तो अगर आपके पास एक वेक्टर मौजूद है, एक मैट्रिक्स मौजूद है, फॉर एग्जांपल आपके पास एक ए मैट्रिक मौजूद मैट्रिक्स मौजूद है और इसकी आपके पास लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, तो it will remain same. Lambda ये मैंने बनाया यहाँ पे, मेरी लिखाई ऐसी ही है तो आपको समझ आ गया होगा, जो उल्टा वाई होता है, ठीक है। तो लैम्डा we, तो हम क्या कर रहे हैं, अगर ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन इस वेक्टर की करें और यहाँ पे हम लैम्डा यानी कि आइगन वैल्यू को जितना मर्जी बढ़ा दें, वेक्टर की डायरेक्शन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि जो मैट्रिक्स की वेक्टर्स की डायरेक्शंस रही हैं वो ही यहाँ पे रहेंगी। आप इस तीर को बड़ा कर दें या छोटा कर दें, डजेंट मैटर, ये चेंज नहीं होगा। और प्रिंसिपल कंपोनेंट क्या होते हैं, जब भी हम कोवेरियंस मैट्रिक्स में से वो वाले आइगन वेक्टर्स हम निकालते हैं जिसके ऊपर बहुत ज्यादा वेरिएशन डिपेंड कर रही होती है, तो वो हमारे PC one and PC two and PC three and PC four बन जाते हैं, ठीक है।
तो ये वही डायरेक्शंस हैं जो हम आइगन वेक्टर्स की बेस पे देखते हैं, और PCA यानी कि Principal Component Analysis ये हमें ऑटोमेटिकली फराहम कर देता है। अब आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर का इससे ज्यादा कॉन्सेप्ट कुछ भी नहीं है, जारी बात है इसकी मैथमेटिकल बैकग्राउंड आप देखेंगे तो आपको और भी समझ आ जाएगी। अब मैट्रिक्स क्या होता है, वो बेसिकली आपको linear transformation of the data दे रहा होता है। जो आपके पास कोवेरियंस मैट्रिक्स होता है ना, वो linear transformation of the data दे रहा होता है। वो क्या है कि कौन सा वेरिएबल किस साइड पे ज्यादा बढ़ रहा है, ठीक है, ये वाला, ये आपका मैट्रिक्स आपको ये वाली चीज फराहम कर रहा होता है। और इसके बाद आप इसको एक लाइन, यानी कि ये सभी डायरेक्शंस को कोई एक चीज जो सबसे ज्यादा पॉइंट ऑफ व्यू बर्दाश्त करके हमें बता रहा है, दैट इज प्रिंसिपल कंपोनेंट, ठीक है, और जो इन सभी को रिप्रेजेंट कर रहा है। So this is how you do this transformation, linear transformation of the data into covariance matrix. और कोवेरियंस मैट्रिक्स के अंदर से आपके पास eigen value and eigen vectors जो हैं, ये दोनों चीजें निकलती हैं, और ये दोनों की दोनों चीजें जो हैं इंपॉर्टेंट हैं आपके प्रिंसिपल कंपोनेंट्स के लिए, ठीक है। और अगर आपको, मैं आपको एक और बात बताता हूँ, अब यहीं पे देखिएगा आपको समझ आ जाएगी चीज। ये हमारा बना PC1, ये हमारा बना PC2। मैं सिंपल बात कर रहा हूँ, सिंपल सी, मैं अभी कोई डिफाइंड चीज नहीं बता रहा। ये इसकी ये डायरेक्शन है, इसकी ये, तो जाहिर बात है बाकी वेरिएबल्स हैं उनकी भी तो कोई डायरेक्शंस बनेंगी ना इसके अंदर, जो इससे वेरिएशन में होंगी, ठीक है, इस तरीके से। तो उनके भी जो वेक्टर्स की डायरेक्शन है उनको भी हम देखते हैं जब हम बाई प्लॉट बनाते हैं, ठीक है। सो बट फॉर नाउ ये जो हमने आइगन वेक्टर्स वगैरह बनाए हैं, it gives us the value of variation and the direction of variation, ठीक हो गया। अब आइगन वेक्टर जरूरी क्यों है? जरूरी इस वजह से हैं क्योंकि PCA के अंदर ये आपके मेन एक्सिस को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अगर आप इन मेन एक्सिस को नहीं समझेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी कि क्या चल रहा है। और जो यहाँ पे मेन एक्सिस PC1 और PC2 मैं बता रहा हूँ, जाहिर बात है मेन एक्सिस क्यों है, क्योंकि इस पे ज्यादा वेरिएंस आ रहा है। ये वेरिएंस की बेस पे हमने मेन एक्सिस चूज किए हुए हैं, ठीक है। Maximum variance of the data on these vectors, ठीक है, इस वजह से हम इन्हें चूज करते हैं। ओके, जाहिर बात है there are many many mathematical operations जिनकी वजह से आप इसको फाइंड आउट भी कर सकते हैं, but for now I think this is enough about this. और अब हम आगे चलते हैं एक स्टेप आगे।
यहाँ पे एक और टर्म मैं आपको बता देता हूँ जो मैंने यहाँ पे मेरे ख्याल से मिस की है। यस, दैट इज ऑर्थोगोनल या ऑर्थोगोनल आप इसको बोल सकते हैं। इसका क्या मतलब है कि एक पीसी दूसरे पीसी के ऊपर 90 का एंगल बनाता है, यानी कि राइट एंगल होता है। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इस वजह से इंपॉर्टेंट है कि आपके एक पीसी की डायरेक्शन दूसरे पीसी से डिफरेंट होगी, they can't go in the same direction, ठीक है। इस वजह से इन्हें ऑर्थोगोनल बोला जाता है वेक्टर्स को। एंड देन स्केलिंग, जो मैंने आपको पहले बताया, इसके अंदर एक और टर्म जो यूज होती है स्केलिंग की, उससे आपसे ज्यादा कौन वाकिफ हो सकता है। स्केलिंग क्या है कि फीचर को स्केल करके आप यूज करें, ठीक है, स्केल द डेटा। और आप जब भी कभी PCA एनालिसिस को देखेंगे ना, सबसे पहले उन्होंने स्केल का फंक्शन यूज किया होगा, आइदर इट्स आर और Python. तो इसका मतलब ये हुआ कि स्केलिंग के बगैर PCA नहीं चलेगा आपका। अगर स्केलिंग नहीं होगी तो काम नहीं होगा। तो डेटा को स्केल जरूर कर लें, जो मैंने पहले भी बताया, ठीक है। अब यहाँ पे ये सारी चीजें तो हो गई, अब इसकी थोड़ी सी कोडिंग करते हैं और बाकी टर्म्स मैं आपको वहीं पे समझाता हूँ साथ साथ, ठीक है। और ज़ाहिर बात है आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन अगर किसी चीज़ की है तो we can actually see that, मैंने सेलिंग लिख दिया, स्केलिंग है, we can see that in coding once, ठीक हो गया। Let's stop this here.